Hello and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। तो आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ makeup tutorial with green glitter eye makeup. So वो स्टार्ट करने से पहले अपनी स्किन को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा, क्लिनजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग। और उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये प्राइमर। ये एन वाई बे का प्राइमर है और ये पोर्स जो है वो ब्लर कर देता है। तो मैं अपने फेस में वहीं लगाऊंगी ये जहाँ पर मेरा पोर्स है, ओपन पोर्स है। सो नोज़, नोज़ के पास का एरिया, और जो बच जाएगा वो अपने फेस में पूरा लगा लूँगी। तो इसे हल्के हाथों से प्रेस कर कर लगा लेना। सो अब करेंगे हम अपने अंडर आई को ठीक। तो जो भी डार्क सर्कल्स है उसके लिए मैं ले रही हूँ रेड कलर का लिपस्टिक मेरा है। आप कलर करेक्टर यूज़ कर सकते हैं। मुझे ये रेड लिपस्टिक ज़्यादा ठीक लगता है, मेरे स्किन में आराम से ये सेटल हो जाता है और मॉइस्चराइज भी हो जाता है। सो, मैं अपने फिंगर के मदद से ही अच्छे से इसे ब्लेंड कर लूँगी और हल्के हाथ से ब्लेंड कीजिएगा। अब मैं ले रही हूँ फिटमी का फाउंडेशन। मेरा शेड है 115, बट अभी स्किन टैन हो चुका है जिससे ये थोड़ा सा मेरे स्किन में लाइटर हो जा रहा है। तो मैं इसे अपने हाथ में थोड़ा सा लेके फिंगर के मदद से अपने फेस में पूरा डॉट कर लूँगी ताकि ये आराम से ब्लेंड हो सके। सो, मैं यूज़ करूँगी ब्यूटी ब्लेंडर भी और ब्रश भी। सो, पहले मैं अपने फेस में अच्छे से फाउंडेशन लगाने के बाद ब्रश की मदद से इसे अच्छे से पूरे फेस में कवर कर लूँगी और फिर ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से इसे ब्लेंड कर लूँगी ताकि अच्छे से सेटल हो जाए। ब्लेंडिंग करने के बाद अब मैं ले रही हूँ फिटमी का ही कंसीलर। तो जो भी हाई पॉइंट्स है मैं वहाँ पर लगा लूँगी और जो भी कंसील करना है जैसे डार्क स्पॉट्स वगैरह है तो वहाँ पर भी मैं ये लगा लूँगी। तो आइज़ के नीचे लगा लूँगी और नोज़ ब्रिज में लगा लूँगी, फोरहेड में लगा लूँगी, लिप्स के ऊपर ताकि लिप्स जो है वो वॉल्यूम लगे, उस थोड़ा थिक लगे लिप्स। अब इसे ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ब्लेंड करने के बाद अब मैं ले रही हूँ पाउडर। तो ये है लूज़ पाउडर, ये मेबेलिन का ही है, मास्टर फिक्स। ये लेके मैं अपने अंडर आइज़ में फिक्स कर लूँगी ताकि क्रीज लाइन ना पड़े।
फाइन लाइंस ना पड़े। तो ये लगाकर मैं इसे बेक होने के लिए छोड़ दूँगी थोड़ी देर तक। सो eye makeup के लिए हम क्या करेंगे, पहले ले लेंगे एक सबसे लाइटर शेड। मैं ये आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ, आपके पास जो भी आई शेडो पैलेट है आप वो यूज़ कीजिएगा, बट शेड्स जो है वो आप थोड़ा चेक कर सकते हैं। तो मैं सबसे लाइटर शेड लूँगी जो कि स्किन कलर का ही है, पीच कलर का था वो शेड। तो वो लेके मैं अच्छे से अपने आई लिड में लगा लूँगी ताकि लाइंस वगैरह ना हो। इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। उसके बाद लेंगे ग्रीन कलर का शेड, जिस तरह का ड्रेस आप पहन रहे हो close to it green colour का शेड ले लेंगे, ले लेना है। तो मैं आउटर वर्ड्स लगाऊंगी, आउटर वर्ड से इनवर्ट करके लगाऊंगी, आउटर कॉर्नर से। इसे अच्छे से ब्लेंड भी करते रहना है ताकि एक जगह वो सेटल ना हो जाए। अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। दोनों आईज़ में करने के बाद हमें लगाने के बाद अब लूँगी मैं ब्लैक कलर का शेड। कोई भी ब्लैक कलर का आई शेडो ले ले और उससे ग्रीन के ऊपर लगाएं। ये और भी आउटर कॉर्नर में होगा ताकि वो जो ब्लैक कलर का शेड है ना वो दिखे आपको। तो इस तरह से मैं लगा के अच्छे से इसे ब्लेंड कर लूँगी ताकि अच्छे से ब्लेंड हो जाए और ये एक हैवी या ख़राब ना लगे देखने में। सो अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब ले लूँगी मैं ब्लैक ग्रीन कलर का ग्लिटर, जो भी ग्लिटर मुझे लगाना था। सो मैं पहले ना ब्रश से लगा रही थी, बट ब्रश से वो चीज़ नहीं आ रहा था, वो फिनिशिंग नहीं आ रहा था। तो ये जो ग्लिटर है ना ये फॉल नहीं होता है, इसमें क्रीम रहता है जो आईज़ में आपका आराम से स्टिक हो जाता है। जैसे ग्लिटर ग्लू जो आता है ना उसका ये काम कर देता है। ये आराम से आप पोंछिएगा तो क्लीन भी हो जाएगा। और देख सकते हैं फिंगर की मदद से कितना ब्यूटीफुली ये आईज़ में लग गया है। ये बहुत ही बहुत ही अच्छा आई शेडो पैलेट है, इसमें बहुत ज़्यादा शेड्स रहता है। तो आप जिस तरह का भी मेकअप करते हो आपको उस तरह का शेड्स इसमें मिल जाता है। सो ग्लिटर लगाने के बाद अब मैं ले रही हूँ मेबलिन का ही आईलाइनर। ये लेके मैं अपने दोनों आईज़ में आईलाइनर लगा लूँगी।
आईलाइनर लगाने के बाद मैं ले रही हूँ फॉल्स लैशेस। आप इसके साथ फॉल्स लैशेस ज़रूर लगाइएगा, वो आपके लैशेस को और इन्हेंस करता है, जो कि लुक में भी बहुत अच्छा लगता है। सो, जब भी आप आई लैश लीजिएगा तो ग्लू ज़रूर लीजिएगा उसके साथ, क्योंकि जो भी आई लैश का ग्लू रहता है जब आप ख़रीदते हो वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता उसका एडिसिव और वो बहुत जल्दी फॉल हो जाता है। तो जब आप एक्स्ट्रा से लगाते हो ना तो वो बहुत अच्छे से स्टिक हो जाता है। तो आई लैश लगाने के बाद मस्करा लगा लेंगे ताकि आई लैश जो है वो और भी अच्छा लगे देखने में। लोअर लैश में भी लगा लेंगे मस्करा और फिर यूज़ करेंगे काजल। काजल लगाने से आईज़ जो है वो और अच्छा लगेगा देखने में। काजल लगा लेंगे, कोई भी कोई भी ब्रांड का काजल आप ले ले सकते हैं। काजल लगाने के बाद मैं ग्रीन कलर का आई शेडो फिर से लगाऊँगी और अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी काजल के साथ ताकि कोई भी हार्श लाइन ना हो। फिर सेटिंग स्प्रे से अपने मेकअप को अच्छे तरीके से सेट कर लेंगे और आप चाहे तो इसे नॉर्मली हवा में आराम से ड्राई होने दें या फिर आप ब्यूटी ब्लेंडर से भी उसे ड्राई कर सकते हैं। अब मैं ले ले रही हूँ लिपस्टिक और उसे मैं एज ए ब्लश यूज़ कर रही हूँ और ब्रश की मदद से अच्छे से इसे ब्लेंड कर लूँगी। मेरे पास जनरली ब्लश नहीं होता है क्योंकि मैं ब्लश काइंड ऑफ गर्ल नहीं हूँ, मुझे ब्लश लगाना नहीं पसंद है बिल्कुल भी, फिर भी आप लोगों के लिए दिखाने के लिए मुझे लगाना पड़ रहा है। आ, हल्का सा लगा लूँगी ब्लश और उसके बाद अपने फेस को कंटूर कर दूँगी ताकि इससे अच्छा से शेप मिल जाए। नोज़ को कंटूर कर दूँगी, जॉ लाइन को कंटूर कर दूँगी और फिर ब्रश की मदद से अच्छे से इसे ब्लेंड कर लूँगी। ये कंटूर जो है ये एन वाई बे का है और अभी रिसेंटली मैंने इसे परचेज़ किया एंड it works amazingly, बहुत ही अच्छा कंटूर है ये। अब मैं ले रही हूँ माई ग्लैम का लिपस्टिक, ये रेड कलर का शेड है और इससे अपने लिप्स में अच्छे से लगाकर मेकअप को फिनिश करूँगी। ये ना बहुत ब्यूटीफुल रेड है, बहुत ब्यूटीफुल रेड है। आप देख सकते हैं ये कितना मेरे मेकअप को कॉम्प्लीमेंट दे रहा है, लाइक बहुत ही अच्छा लग रहा है ये देखने में।
सो हो गया है मेरा मेकअप कंप्लीट। अब फाइनल टच देंगे विद हाइलाइटर। तो मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर और इसे मैं अपने फेस के हाई पॉइंट्स में लगा लूँगी ताकि ये बहुत अच्छा सा शाइन दे और बहुत अच्छा ग्लो आए फेस में और मेकअप आपका और भी अच्छा लगे। सो अपने फेस में अच्छे से हाईलाइट करने के बाद अपने इनर आई कॉर्नर में लगाना ना भूले, उससे जो है लुक और अच्छा आएगा क्योंकि आप ग्लिटर ही कर रहे हो तो वो बहुत ही अच्छा फिनिशिंग देता है। सो हो गया है मेरा लुक कंप्लीट और अगर आपको ये लुक अच्छा लगे तो please don't forget to like, subscribe and hit the bell icon और मेरे वीडियोस को शेयर कीजिएगा because it means a lot. अगर किसी को ऐसा लुक चाहिए तो उन्हें भी हेल्प हो जाएगा और मेरा वीडियो आप लोगों तक पहुँचे, it means a lot to me. So thank you for watching. Until then, bye bye.